Hello everyone, welcome back to my channel fashion and beauty tips. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। गाइस, आज की जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ वो है लड़कियों की हाइट कम होती है, उन्हें किस टाइप की साड़ी पहननी चाहिए। देखिए, अलग-अलग टाइप की साड़ीज़ होती हैं, बनारसी होती हैं, सिल्क में होती हैं, बट हम हर टाइप की साड़ी नहीं पहन सकते हैं जिनकी हाइट कम होती है। तो ये उन्हीं के लिए है वीडियो। कम हाइट वाली जो आ, महिलाएँ होती हैं ना, उनको साड़ी के साथ-साथ कम Jewellery भी पहननी चाहिए। साथ ही आपको लंबे इयररिंग्स, लंबी बिंदी और पफ हेयर स्टाइल को चुनना चाहिए। इसके साथ ही आप पेंसिल हील या ब्लॉक हील ना पहने। साड़ी की हाइट एक समान हो, इसके लिए प्लेटफॉर्म हील बेस्ट रहती है। आप चाहें तो वेज हील भी पहन सकते हैं। तो गाइज़, आज की ये वीडियो इसी के रिगार्डिंग है। तो अगर आपको आ, मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर आप चाह अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो। तो guys, without any further delay let's start the video. तो देखिए, अभी हम बात करने वाले हैं, अगर आपका कद छोटा है और आपको साड़ी पहनना पसंद है तो बड़े प्रिंट और भारी बॉर्डर वाली साड़ी ना पहने। छोटे या मध्यम प्रिंट वाली साड़ी आप पर अच्छी लगेगी और छोटे प्रिंट वाली साड़ी में आप लंबी भी दिख सकती हैं। प्लेन साड़ी जिसका गहरा बॉर्डर हो उसे पहनकर भी आप लंबी और सुंदर दिखेंगी। इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट जो मैं अभी आपको बताने वाली हूँ उसमें रहेगा कि जैसे कि हल्के कपड़े का चुनाव करें, जैसे कड़ा या सख्त कपड़ा, जैसे कॉटन की जगह ऐसे वस्त्र की साड़ी का चुनाव करें जिसे आप आसानी से बांध सकें। जॉर्जेट, क्रैप, साटन या शिफॉन की साड़ी पहनकर भी आप अधिक सुंदर और लंबी दिखेंगी। आपने ये सब बातों का ध्यान रखना है। अगर आपकी हाइट कम है तो इसमें आपने इसमें ध्यान रखना है कि खड़ी पट्टियों वाली जो साड़ी में आप लंबी दिखेंगी। अगर आपका कद छोटा है और आड़ी पट्टियों वाली साड़ी का भी चुनाव कभी ना करें। खड़ी पट्टी वाली साड़ी बाज़ार में आसानी से उपलब्ध है। ध्यान रहे कि पट्टियाँ बहुत चौड़ी ना हों। नेक्स्ट जो मैं आपसे बात करने वाली हूँ वो है कि अगर आपका कद छोटा है तो आप हल्के रंगों की जगह गहरे रंगों का चुनाव करें। गहरे रंग की साड़ी हर वजन और शेप की औरतों पर अच्छी लगती है और इससे लंबा और पतला दिखा जा सकता है। ये सब बातों का आपने ज़रूर ध्यान रखना है। इसमें क्या होता है ना कि अगर आपको आपको लगता है कि आप बहुत ज़्यादा ही शॉर्ट हैं और साड़ी पहनने का शौक़ रखती हैं तो लंबी लंबी आस्तीन के ब्लाउज़ पहने, लॉन्ग स्लीव के जो ब्लाउज़ होते हैं शॉर्ट अवॉइड करने हैं आपने। लंबे स्लीव वाले ब्लाउज़ को पहनना है। लंबे बाजू आपके लंबे होने का भ्रम पैदा करते हैं और अच्छे भी दिखते हैं।
नेक्स्ट जो अभी हम बात करने वाले हैं वो है कि अगर आप बहुत ज़्यादा छोटी हैं तो साड़ी किस तरह की आड़ी पट्टी वाले ब्लाउज़ जो होते हैं, जो आड़ी पट्टी वाले ब्लाउज़ होते हैं उनको आपने नहीं पहनना है। हल्की साड़ी के साथ भारी ब्लाउज़ पहने और आपकी साड़ी भरी हुई है तो प्लेन ब्लाउज़ का चुनाव भी कर सकते हैं। पट्टियों वाली साड़ी पहनने से पहले ब्लाउज़ और पट्टियों वाला ब्लाउज़ पहनने से पहले साड़ी का सही से चुनाव करना बहुत ज़रूरी है, तो इसका भी आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कि अगर आपका कद छोटा है और आप लंबा दिखना चाहती हैं तो आपको साड़ी अच्छे से बांधनी चाहिए। साड़ी पर लगाए जाने वाले पिन भी छोटे आकार के होने चाहिए, बड़े पिन बेढंगे से लगते हैं और अगर पल्लू अच्छे से बंधा होगा तो आपकी जो हाइट है वो ज़्यादा लंबी दिखेगी। थोड़ा सा आप कोशिश करें कि जो पल्ला है वो छोटा ना रखें, थोड़ा सा उसको लॉन्ग में ही आपने रखना है। नेक्स्ट, साड़ी की जो साड़ी जो होती है उसे नाभि के नीचे बांधना आपकी खूबसूरती को और भी बढ़ा सकता है। इससे तरीके से साड़ी बांधने से आपकी लंबाई भी अधिक लगेगी। समटाइम्स क्या होता है ना कि हम लोग जो नाभि के ऊपर करके बांध लेते हैं तो उससे हमारी जो कमर होती है वो और छोटी लगती है। तो इसलिए हमने कोशिश करनी है कि जो साड़ी बांधे वो नाभि के थोड़ा सा नीचे ही करके बांधनी है। लंबा दिखने के लिए ऐसा पेटीकोट कभी ना चुने जो आपको अधिक फैलावट वाला हो। आपने देखा होगा कि पहले के टाइम पे तो ऐसे पेटीकोट आते थे जो बहुत ज़्यादा लूज़ घेर वाले होते थे, तो वो आपने नहीं चुनने हैं, बल्कि ऐसा पेटीकोट चुने जो फैला हुआ ना हो। पेटीकोट की जो लंबाई है वो टखने तक रखनी चाहिए। अपने कद को बढ़ाने के लिए आप हील भी पहन सकते हैं। आजकल तो ना फिटिंग वाले जो ब्लाउज़ होते हैं वो आ रहे हैं, तो आप उन सब फिटिंग वाले पेटीकोट्स जो होते हैं वो आ रहे हैं, आप उन्हें भी पहन सकती हैं। और आपने जो अवॉइड करने हैं वो बहुत ज़्यादा घेर वाले जो होते हैं उनको अवॉइड करना है। और जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि कम हाइट वाली जो महिलाएं होती हैं साड़ी के साथ साथ उन्हें कम Jewellery पहननी चाहिए, क्योंकि Jewellery भी हैवी हो गई, साड़ी भी हो गई, तो वो और हाइट को आपको कम करके दिखाता है। अगर आप छोटी हैं हाइट में तो आप अगर लंबी बिंदी लगाएंगी और जो बालों को ना स्ट्रेट ना रख के उनको थोड़ा सा पफ बनाए ऊपर से थोड़ा सा उठा हुआ, तो वो आपके फेस को थोड़ा सा लंबा दिखाएगा। पेंसिल हील या ब्लॉक हील ना पहने, क्योंकि उस वो एक अलग ही आपकी हाइट को कम दिखाएगा। अगर आप पहनना चाहती हैं तो आपने क्या करना है, वेज हील जो होती है वेज हील को पहने, प्लेटफॉर्म हील जो होती है वो बेस्ट रहती है। और इसके लिए ना आप एक चीज़ और कर सकते हैं कि जो बिल्कुल पेंसिल हील होती है और जो वैसी एक स्टिक वाली सी जो हील होती हैं उनको आपने बिल्कुल अवॉइड करना है। तो गाइस that's it, ये मेरी आज की वीडियो थी। और आप अगर इन सब बातों का ध्यान रखेंगी तो डेफिनेटली ये सब बातें आपको हेल्प करेंगी लंबा दिखने में। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। और मैं फिर मिलूँगी एक न्यू वीडियो में। Until then take care and bye bye.